लीजिए, मान लीजिए कि आपको 50 करोड़ का खजाना मिल गया है, आप खुशी से पागल हो रहे हो और तभी आपको पता लगता है कि उसी खजाने की वजह से आपकी पूरी फैमिली ही खतरे में पड़ गई है। और जब आप उस खजाने को लौटाकर अपने परिवार को बचाने के बारे में सोचते हो तभी वो खजाना गायब हो जाता है। तो आप उस सिचुएशन से कैसे डील करोगे? जी, मैं बात कर रहा हूँ आज जियो सिनेमा पे फ्री भी रिलीज हुई शाहिद कपूर की मूवी ब्लडी डैडी के बारे में। ट्रेलर रिलीज होने के बाद सभी लोग शाहिद के कैरेक्टर को जॉन विक के साथ कंपेयर कर रहे थे और उसका थोड़ी थोड़ा झलक हमें मूवी में भी देखने को मिल जाता है। मूवी का स्टोरी बहुत ही सिंपल है कि शाहिद एक अंडरकवर एजेंट है और उनको 50 करोड़ का ड्रग्स मिल जाता है, लेकिन उसका बेटा गायब हो जाता है। अब इस मूवी की स्टोरी इसी अराउंड घूमती है, ड्रग्स और बेटा। मूवी के पहले 30-45 मिनट बहुत इंगेजिंग होने के बाद सेकेंड हाफ की तरफ जब हम आगे बढ़ते हैं तब एक्शन तो भरपूर देखने को मिलता है, पर मूवी बहुत ही प्रिडिक्टेबल बन जाती है, जिसकी वजह से मूवी में थोड़ा इंटरेस्ट कम होने लगता है, लेकिन हम बोर तो होते ही नहीं हैं। मूवी में जो बाप और बेटे का बॉन्डिंग दिखाया गया है वो उतनी अच्छी तरीके से काम तो नहीं करता है, लेकिन फिर भी हम उनसे कनेक्ट थोड़ी थोड़ी हो जाते हैं। जो टेंशन शाहिद के कैरेक्टर को फील करना था वो बिल्कुल भी मिसिंग है और हमेशा हमें उनका एग्रेसिव बिहेवियर ही दिखता है। विलेन के बारे में बात करें तो जो डर हमें उनसे उम्मीद थी वो डर बिल्कुल भी मिसिंग था। मूवी देखते वक्त उतना थ्रिल महसूस भी नहीं होता है। ब्लडी डैडी एक एक्शन थ्रिलर मूवी होने के बावजूद भी इसमें थ्रिल तो था ही नहीं, लेकिन अब एक्शन की बात करें तो एक्शन ठीक ठाक था। जितने भी सपोर्टिंग कास्ट थे उनका काम भी अच्छा था, जिसकी वजह से हम इस मूवी को अच्छी तरीके से देख पाते हैं। ओवरऑल ये मूवी एक डिसेंट अच्छी इंगेजिंग मूवी बनने में कामयाब होती है, लेकिन अगर विलेन और पावरफुल होता और हमें थ्रिल देने में कामयाब होता तो ये 2023 की एक सबसे अच्छी एक्शन मूवी बनने में कामयाब हो जाती थी। अब क्या शाहिद का कैरेक्टर अपने बेटे को बचा पाएगा? क्या अपने बेटे को बचाने के लिए वो ड्रग्स गलत हाथे में पड़ने देगा? क्या पुलिस देखते ही रह जाएगी? ये सब आपको मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा। अगर आप एक एक्शन मूवी देखने चाहते हैं तो आप इस मूवी को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो आपके इस चैनल को।